क्वेश्चन करती हूँ, इंडिया के बारे में पता?
हाँ हाँ पता है।
कैसा मुल्क है?
हमारा दुश्मन है।
<laughs> नहीं देखिए हमने पढ़ाया क्या है। अच्छा,
उनको नासा का पता होगा, ठीक है।
पता है नासा क्या है?
मुझे नासा का पता है।
अच्छा, नासा के बारे में क्या जानती हो?
आ, ये एक स्पेसक्राफ्ट कंपनी है, ये रॉकेट स्पेस में भेजती है, प्लैनेट्स डिस्कवर करती है।
अच्छा, pakistan की पता है कौन सी है स्पेस?
नहीं मुझे नहीं पता।
ये कि pakistan माइनॉरिटीज़ के लिए सेफ नहीं है। पिछले साल हमने एक श्रीलंकन शहरी मारा था।
बेटा मुसलमानों के साथ रहेंगे तो हमारा फायदा है।
मतलब गैर मुस्लिमों के साथ नहीं करना, ताल्लुकात भी नहीं बनाने, ट्रेडिंग भी नहीं करनी,
गैर मुसलमान नहीं नहीं नहीं, कुछ भी नहीं करना, ये हमें बाइकाट करना चाहिए हम सबको।
अच्छा,
हाँ,
इस्लाम हमेशा गालिब आया है कुफर पे और इस्लाम हमेशा गालिब रहेगा। ये तो एज अ मुस्लिम हमारा अकीदा है ना।
जब लोग आ, pakistan के ऊपर बात करते हैं तो लोगों के जहन में सबसे पहले आता है टेररिज्म। जब लोग इंडिया के ऊपर बात करते हैं ना तो उनके जहन में आती है डेवलपमेंट।
तो आज छब्बीस ममालिक ने इंडियंस को एक गिफ्ट दिया है।
पावर है। इंडिया बेसिकली वो कंट्री है जो कि साउथ एशिया के रीजन में चाइना को काउंटर कर सकता है।
जो जो सेल्फ रिस्पेक्ट है ना वो मोदी में है, जो कि हमारे लीडर्स में बिल्कुल भी नहीं है। वो जाते हैं तो जाके कहते हैं कि हम मांगने नहीं आए हुए, मैं यहाँ पे आया, मैं मांगने नहीं आया हुआ।
वो लोग एक हैं, कुछ भी हो आप देखो, कुछ भी हो, कहीं भी हो, सब।
एट कंट्रीज दुबई के अंदर जा रही हैं, उसमें पीएम मोदी जो हैं वो गए हैं, हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान वो भी शामिल है। पीएम मोदी जब गए तो उनका बहुत ग्रूम welcome किया गया, इवन के उनके प्रेसिडेंट जो हैं दुबई के वो खुद गए उन्हें रिसीव करने। फिर दूसरी चीज़ उन्होंने एक और बहुत शॉकिंग कर दी कि उन्होंने रिबन बैंड बनाया हाथ पे कि भाई ये हमारी दोस्ती की आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट है, जो आपने पहले दोस्ती हमारे से निभाई और अब आगे इन फ्यूचर निभाएंगे, उसके लिए छोटा सा गिफ्ट है। सर मुझे बताएगा कि क्राउन जो saudi के हों या दुबई के हों, मोदी को इस तरह प्रिटेंड करते हैं, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, वैल्यू देते हैं, जिस तरह से उनका सगा भाई या भाई हो या भाई जैसा हो, क्यों?
देखें, इसके लिए तो आप क्वेश्चन में ही आपका आंसर है कि वो जो हमारा पड़ोसी मुल्क है उसकी जो इकानमी है वो हमसे देखे कितनी, वो वर्ल्ड की जो है फिफ्थ लार्जेस्ट ग्रोइंग इकानमी है। और अगर आप बात करें I am F वगैरह की तो pakistan I am F के कितने अब तक जो ले चुका है, फंड कितने ले चुका है। और हिंदुस्तान ने दो हज़ार के बाद I am F से एक मरतबा भी रुजू नहीं किया कि हमें पैसों की ज़रूरत है। उसके अलावा जो मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात है वो इज़्ज़त नफ्स की है। जो जो सेल्फ रिस्पेक्ट है ना वो मोदी में है, जो कि हमारे लीडर्स में बिल्कुल भी नहीं है। वो जाते हैं तो जाके कहते हैं कि हम मांगने नहीं आए हुए, मैं यहाँ पे आया, मैं मांगने नहीं आया हुआ। तो जब आपने जाके अपना इंटरव्यू ये करवाना है टर्की जैसे ममालिक में, तो फिर मेरे ख्याल में फिर यही जो है ना वो सर्कमस्टांसेस और कॉन्सिक्वेंसेस ऐसे ही होंगे।
मोदी में किस तरह की खुददारी है?
लाइक उसको आप सेल्फ रिस्पेक्ट भी बोल सकते हैं और और आप उसको किसी किसी तरह ना हकार भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हद तक ना अपने आप में रहता है। अगर आप वर्ल्ड कप की बात करें तो रिसेंटली अभी वर्ल्ड कप हुआ है जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में फाइनल हुआ है, तो वो जीता है ऑस्ट्रेलिया, और जो मतलब कि ट्रॉफी देनी थी वो मोदी ने देनी थी, तो अभी इंडिया हारा हुआ था फाइनल में, मोदी गया, उसने जाके कोई बात नहीं की, पैट कमिंस को उसने ट्रॉफी दी है और खुद वो चला गया, थपकी नहीं दी है उसको, वो बस चला गया।
थपकी भी दी थी। नहीं ऐसे किया था, मतलब थपकी दी थी।
हाँ बस वो बस एक मतलब एक जो है ना सरसरी सा वो चला गया, वो पैट कमिंस वैसे ही वहाँ पे खड़ा हुआ है, तो वो अपने आप में रहता है। और यही जो हरकत है ना वो उसकी मेरे ख्याल में लोगों को पसंद आती है, जो बाकी ममालिक हैं।
सर आना भी चाहिए ना, मतलब देखें तरह तरह के लोगों को तरह तरह की जगह पे जाके खुद को प्रिटेंड करवाना कि भाई मेरे मुल्क के लिए दो बिलियन दे दो, एक बिलियन दे दो, एक मिलियन दे दो, मतलब इस तरह का पी एम हो तो फिर उस कंट्री की क्या इज्जत होती
उसके अलावा मेरे, मेरे ख्याल में तो आप यही कह रहे हैं, यही मैंने आपको पहले कहा कि ऐसे ही होएगा जब तक ये इनको पता नहीं ना चलेगा कि हमारी जियोग्राफिकल लोकेशन क्या है, हमारे पास रिसोर्सेज क्या हैं, उसको जब तक इन्होंने प्रॉपर जो है ना यूज़ नहीं ना करना तब तक इनका यही असर रहेगा।
है।
अभी आप अगर इंडिया की I T company देखें तो वो पूरी दुनिया में जो I T company है वो इंडिया की फेमस है। इसके अलावा उनकी इकॉनमी भी आपको पता है जो है वो world largest growing economy है इस वक्त, वो थर्ड पे चले जाएंगे ये by the end of two two thousand twenty four. तो इसलिए वो सबको वो उनके साथ इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट को अपनी कंटिन्यू रखने के लिए उनके साथ ऐसा करना पड़ता है।
क्या हमारे पी एम क्या हमारे पी एम ही वजह है जो आज छब्बीस ममालिक ने इंडियंस को एक गिफ्ट दिया है, वो क्या कि उन्होंने छब्बीस ममालिक ने कहा कि भाई हम आपको फ्री वीजा एंट्री देना स्टार्ट कर रहे हैं।
pakistan के लिए
आप आ जाओ, ऑलमोस्ट दो दिन तीन दिन पहले छब्बीस मुल्क हो गए हैं, और हम देख लें तो हम रोते रहते हैं, पैसे दे के भी हमारे रिजेक्शन लग जाती है अपने घर में बैठे रहो।
जैसे मलेशिया ने भी दी है जी। आप ना अब मुझ पे रहम करें, रात को मुझे काले we go ने उठाने आ जाना है, अब आप ज्यादा कर रही हैं, मैं बोलना नहीं चाहता जी।
सर सच्चाई है, मुझे लगता है फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इतनी तो है।
नहीं, यहाँ पे डेमोक्रेसी जो है ना वो बिल्कुल भी नहीं है। आप देख सकते हैं एक डेमोक्रेटिक लीडर जो है वो अभी तक जो है वो हवालात में बैठा हुआ है। तो मेरे ख्याल में जब वजीर आजम का ये हाल हो सकता है तो हमारे जैसे बंदों का क्या हाल होएगा।
आप उस पे ना बोले, आपको कोई नहीं उठाएगा।
हाँ नहीं नहीं, अच्छा मेरे ख्याल में जो है ना वो डेमोक्रेटिक सिचुएशन जो है ना हमारी वो कंट्री की वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पे डिक्टेटरशिप ही चलती आई है और डिक्टेटरशिप ही चलती रहेगी। तो अभी जो है वो मेरी तरफ से,
हम तो कहते हैं कि हम हिंदुस्तान देखें ना, एक दार में कोई भी बंदा आता है कश्मीर का नारा लगा के हिंदुस्तान की बात करता है, और फिर हमारे जो आ, मतलब जज्बाती अवाम है वो जज्बात में आके हिंदुस्तान को दुश्मन डिक्लेयर कर लेती हैं कि ये दुश्मन है और था और रहेगा। अब अगर हम देखें तो हिंदुस्तान का हम कहते हैं हम मुकाबला कर सकते हैं, जिस बारे में हो जाए जिस मर्जी में हो जाए हम मुकाबला कर सकते हैं। कैसे मुकाबला कर सकते हैं जब वो ग्रो कर रहे और हम उसी टाइम पे खड़े।
लेकिन ये अगर बात की जाए ना आ, दोनों कंट्री की आपस में वार की, तो मेरे ख्याल में इस्लाम हमेशा गालिब आया है कुफर पे और इस्लाम हमेशा गालिब रहेगा। ये तो एज अ मुस्लिम हमारा अकीदा है ना, तो मेरे ख्याल में इस बात पर डिबेट नहीं डिबेट नहीं बनती है। लेकिन अगर आप रिसोर्सेज की बात करें तो इंडिया के पास बहुत ज़्यादा है। वैसे pakistan की जो इस वक्त सिचुएशन है ना वो उनके सामने टिकने की नहीं है, ये हर अवाम को पता, लेकिन हम as a Pakistani, as a Muslim ये बात मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। वो एटमी पावर है, ये कहते हैं हम, हम जो है वो एटम पावर है, लेकिन वो भी तो एटम पावर है ना। तो उनके पास जो है वो रिसोर्सेज भी ज़्यादा हैं, वो जंग जो है चालीस दिन तक लगातार चल, लड़ सकते हैं। हमारे जो माशाल्लाह से सारे जनरल वगैरह हैं, उन्होंने सिर्फ तीन दिन का असला रखा हुआ है, तो वो कैसे लड़ेंगे? वो तीन दिन से ज़्यादा टिक ही नहीं पाएंगे। तो ये अभी बाहर की सिचुएशन हमारी नहीं है।
क्या आप ये
जब तक हमारी ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहेगी ना, हमारी हम हम वार वार करने की मेरे ख्याल में सिचुएशन में नहीं है। अगर pakistan में वार होती है तो गरीब मर जाएगा, ये बेवकूफ़ी होएगी, ये खुली जो है ना वो बेवकूफ़ी होएगी, अवाम मर जाएगी।
करेंगे तो शायद बेवकूफ़ी होगी, सही बात है।
बेवकूफ़, ये पहले ही भूखी अवाम मर गई है, अभी वो दोबारा फिर मर जाएगी।
आप हम देखें इस्लामिक कंट्रीज दुबई और saudi, वहाँ पे हम पहले दौर की बात करें सदियों पहले, तो वहाँ से बुत परस्ती को ख़त्म किया गया, वहाँ से मंदिरों को तोड़ा गया, वहाँ से हर चीज़ को ख़त्म किया गया। आज वहाँ पे saudi के अंदर सिनेमा, saudi के अंदर कॉन्सर्ट हो रहे हैं, दुबई के अंदर लार्जेस्ट मंदिर बना के इनॉग्रेशन के लिए खुद, हाँ और हाँ और दुबई के शेख खुद वहाँ पे बैठे हैं पूजा के लिए।
मिस यूनिवर्स सऊदीया की हुई है, मिस यूनिवर्स की सऊदीया की है।
तो सर इन चीज़ों को आज प्रमोट किया जा रहा है, क्यों? कल तक तोड़ा जा रहा था, ख़त्म किया जा रहा था, आज प्रमोशन मिल रही है।
देखिए क़यामत भी तो आनी है ना, फिर ऐसे ही आनी है ना। जब हम इस्लाम से दूर होते जाएंगे, वो तीस बंदे आएंगे जिन्होंने नबी होने का दावा करना है, तो ऐसे ही क़यामत आएगी। एज अ मुस्लिम मेरा तो यकीन यही है, ऐसे ही प्रोसीजर चलता रहेगा। दज्जाल ने भी तो आना है ना, उसने भी तो आके फिर हज़रत ईसा ने भी आना है, ऐसे ही काम जो है ना वो करीब करीब जाना है। चौदह सौ साल तो गुजर गए।
हमें हमें हिंदुस्तान से अच्छे ताल्लुकात बढ़ा लेने चाहिए क्योंकि अभी ज़रूरत है।
अगर अगर मेरी पर्सनल, मैं एक आ, मतलब कि ये इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ, अगर ये अपने इंडिया के साथ अपने जो है वो ताल्लुकात सही कर लेते हैं, जैसे मैक्सिको, कनाडा और अमेरिका के हैं, उन्होंने आपस में बॉर्डर फ्री ट्रेड करते हैं, और मैक्सिको एक गरीब मुल्क है, कनाडा और अमेरिका की निस्बत अगर बात की जाए वो एक गरीब मुल्क है, लेकिन वो मैक्सिको भी अभी तक उसकी पर कैपिटा इनकम और जी डी पी बहुत अच्छी चल रही है क्योंकि उनकी बॉर्डर फ्री ट्रेड है। अगर ये pakistan और इंडिया ऐसे बॉर्डर फ्री ट्रेड करने करने लग जाएँ तो मेरे ख्याल में ये दोनों जो एशियन मुल्क हैं वो पूरी दुनिया के सबसे खुशहाल मुल्क हो जाएंगे, क्योंकि इन दोनों के पास अपने अपने रिसोर्सेज की स्पेशलाइजेशन है।
बिल्कुल ऐसी है, बहुत अच्छा लगा, thank you so much.
बेटा ये हम मुसलमानों की गलती है सारी,
हम्म क्या गलती है?
हमें यकता नहीं है, वो लोग एक हैं।
अच्छा हम्म
कुछ भी हो आप देखो, कुछ भी हो, कहीं भी हो, सब काफर एक हो जाते हैं।
हाँ
अब अब फ़लस्तीन में क्या हो रहा है आपके सामने ही है, मुसलमान एक हैं, हर किसी को अपनी पड़ी है, बस बस यही मसला है। वो हिंदू जो हैं वो उनके काम आते हैं, उनसे वो सारे काम लेते हैं, जायज़ नाजायज़, ऐसे ही चल रहा है बस।
सर हमसे बेहतर फिर हिंदू हुए ना, चलें अपने इत्तेहाद तो बना के बैठे हैं, यूनिटी तो है, किसी के लिए बुरा तो नहीं ना सोच रहे, किसी को लेग पुलिंग तो नहीं कर रहे, कोई आगे बढ़ता तो उसको खींच तो नहीं ना लेते, हमसे तो फिर बेहतर ही हुए।
तो बेटा बेहतर ही होने हैं ना, जब हम कुरान और सुन्नत को छोड़ बैठे हैं तो बेटा फिर ऐसे ही होना, हमें मार ही पड़नी है।
सर
जब तक हम, देखो मेरी बात सुनो, ये नहीं है, जब तक हम अपने नबी के फरमान के ऊपर नहीं चलेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। क्योंकि आप सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो काफर हैं वो आपके दोस्त नहीं हो सकते, तो हम उन्हीं से दोस्ती बनाते हैं तो फिर हमें मार ही पड़नी है।
तो फिर चाइना भी तो सर गैर मुस्लिम है, हमने उससे की दोस्ती बनाई है,
तो चाइना भी अपने मतलब के लिए हमारे साथ है ना, उसको भी अपना मतलब है।
तो हम ये क्यों कहते हैं कि चाइना दोस्त है और हिंदुस्तान दुश्मन है?
बस मैंने आपको बता तो दिया सारा। जो देखो मतलब जो जिसको होता है वो अपना मतलब निकालता है। ये दुनिया है, हर बंदा अपना मतलब निकालता है, अपना मतलब निकाल के दूसरे को साइड पे कर लेता है।
सर saudi के saudi के अंदर से इस्लाम फैला था ना, saudi और दुबई जो है ज़्यादा मेन रियासत है इस्लामिक। अगर saudi के अंदर की बात करें तो पहले बुत परस्ती को ख़त्म किया गया, बुतों को तोड़ा गया, इवन के मंदिरों को तोड़ा जाता था पहले दौर में। अब वहाँ पर दुबई के अंदर मंदिर बनाया गया, सिनेमा saudi के अंदर खुल गया, फिर saudi के अंदर कॉन्सर्ट करवाए जा रहे हैं, डांस वगैरह। सर पहले तोड़ा गया और अब इन चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा है। वो तो इस्लाम के ज़्यादा मानने वाले फॉलोअर्स ज़्यादा हैं इस्लाम के।
बेटा आप हदीस का मुताला करो, हदीस में मिलता है कुर्ब क़यामत में वहाँ से ये बुत खाना शुरू होगा, तो वो शुरू हो गया है। हाँ, आप हदीस का मुताला करें, आपको उसमें मिलेगा कुर्ब क़यामत में वहाँ से ये बुत खाने शुरू होंगे।
सर इसका इख्तिताम क्या होगा, एंड क्या होगा?
एंड एंड दुनिया का फना है, अब आहिस्ता आहिस्ता दुनिया अपने मकाम की तरफ जा रही है।
saudi दुबई नहीं ये चीज़ मानते, वो कहते हैं कि बाय मतलब ट्रेडिंग करनी चाहिए, दूसरे मुल्कों के साथ ताल्लुकात बढ़ाने चाहिए, इकोनॉमी देखनी चाहिए, वो ये कहते हैं।
बेटा बेटा ये देखो, एक कुदरत का एक निज़ाम है, हर चीज़ ने अपनी असल की तरफ जाना है, ठीक है। अगर ये निज़ाम बना है तो अल्लाह पाक ने इसको समेटना भी तो है ना, अपने ऊपर तो अल्लाह ने नहीं ना नाम ले लेना कि भी मैंने ऐसी लोग गलतियाँ करेंगे तो ये निज़ाम उल्ट उल्ट पुलट होगा ना। हाँ जी
क्या लगता है सर, आखिरी एक सवाल है, हमें हमारे पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए या फिर हमें ये चीज़ सोचनी चाहिए कि गैर मुस्लिम के साथ ताल्लुकात नहीं बनाने, हम जैसे हैं मुसलमानों के साथ ही रहेंगे?
बेटा, मुसलमानों के साथ रहेंगे तो हमारा फ़ायदा है, गैर मुसलमान नहीं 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 कुछ भी नहीं करना, ये हमें बाइकाट करना चाहिए हम सबको।
मतलब गैर मुस्लिमों के साथ नहीं करना, ताल्लुकात भी नहीं बनाने, ट्रेडिंग भी नहीं करनी। अच्छा,
हाँ, बहैसियत कौम मुझे आप हम आपको हम सबको बाइकाट करना चाहिए। हाँ जी,
क्या मुसलमान मुसलमान की ज़रूरत को पूरा कर सकता है?
अल्हम्दुलिल्लाह पूरा कर सकता है।
अच्छा,
हमारी ज़रूरतों हम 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 में से चीज़ें निकाल के ये अपनी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं। हमारे कुरान हदीस में हर चीज़ है, वो उसको फॉलो करते हैं, मुसलमान फॉलो नहीं करते।
इसकी बहुत सी वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह तो ये कि अगर आप इस वक्त यू ए ई, दुबई इनके देखें ना कि ये ग्लोबली ग्लोबल मार्केट में ये किसके साथ चल रहे हैं, तो यू ए ई का सबसे स्ट्रॉन्ग अलायंस चल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ, और इंडिया भी यू एस के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात पर है। अगर आप उसका मुवाजना करें ना pakistan के साथ, तो आपको पता चलेगा कि pakistan के ज़्यादा अच्छे ताल्लुकात हैं चाइना के साथ। एंड चाइना और यू एस का ग्लोबल कंपटीशन चलता है कि इनमें से कौन ज़्यादा बेसिकली इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ जाएगा। तो उससे होता ही है कि जब एक कंट्री को नज़र आता है ना कि किसी दूसरा उसका अलाय उसके मुकाबले में खड़ा हो सकता है, तो ऑब्वियसली यू एस उन कंट्रीज़ के साथ अच्छे रिलेशन करेगा जो उसके साथ उसको बेसिकली मज़ीद डेवलपमेंट की तरफ लेके जा सकते हैं। तो U A E and Saudi Arabia, ये दोनों कंट्रीज़ ये बेसिकली यूनाइटेड स्टेट्स का ब्रिज हैं to move towards Indo Pacific. तो और इंडिया उनके लिए चाइना को ओवर पावर करने के लिए मेन पावर है। इंडिया बेसिकली वो कंट्री है जो कि साउथ एशिया के रीजन में चाइना को काउंटर कर सकता है।
बिल्कुल, लेकिन हम अगर देखें तो pakistan इस सारे खित्ते में कहीं नज़र नहीं आता। क्या pakistan की खुद की गलतियां या फिर ये लॉबी है जो कि हिंदुस्तान और अमेरिका वगैरह की चल रही है?
pakistan ऑलरेडी दुनिया में सबसे कम कार्बन एमिशंस वाली कंट्रीज में से एक है, इस वजह से pakistan को जाने की रीज़न नहीं नज़र आई। That is why Pakistan नहीं है।
और जी twenty में pakistan क्यों नहीं था?
जी ट्वेंटी में pakistan इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे इस वक्त मुल्क की जो इकोनॉमी के हालात हैं उसकी वजह है। वो जी ट्वेंटी में ट्वेंटी मोस्ट डेवलपिंग इकोनॉमीज़ हैं और हम इस टाइम इकोनॉमिक क्राइसिस में चल रहे हैं।
तो हर हालात में पीछे हुए ना।
बिल्कुल हम हालात में उनसे पीछे हैं। और उसका उसकी बात यह है कि उसकी सबसे बड़ी वजह pakistan के अंदर जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो है।
हिंदुस्तान के पी एम जो हैं जब से वो आए हैं दो टेन्योर हो गए हैं, लेकिन दुनिया की नज़र में उन्हें इज्जत की निगाह से देखा जाता है। अभी आपको पता ट्वेंटी सिक्स कंट्रीज ने हिंदुस्तानियों को गिफ्ट दिया कि सूरत में उन्होंने वीज़ा फ्री एंट्री कर दिया।
आ, सबसे बड़ी वजह तो ये है कि अगर आप इस टाइम इंडिया का जी डी पी देखें, इंडिया इस टाइम दुनिया की पांच सबसे बड़ी इकोनॉमीज़ में से एक है, I think, या फोर्थ पर है या फिफ्थ पर है, फिफ्थ पर है।
फाइव पे
तो जब आपकी, और दूसरी बड़ी चीज़ ये कि अब इंडिया दुनिया का आबादी के हिसाब से सबसे बड़ा मुल्क बन चुका है। तो जब जिस मुल्क में जितने ज़्यादा लोग होते हैं ना, उसकी परचेसिंग पावर उतनी ज़्यादा होती है।
हम भी पांचवी बड़ी पॉपुलेशन है
हम पांचवी बड़ी पॉपुलेशन है, लेकिन जब लोग आ, pakistan के ऊपर बात करते हैं तो लोगों के जहन में सबसे पहले आता है टेररिज्म। जब लोग इंडिया के ऊपर बात करते हैं ना तो उनके जहन में आती है डेवलपमेंट। इसमें बड़ा फ़र्क है। बेसिकली इशू ये है कि इंडिया ने अपनी, इंडिया की पब्लिक रिलेशंस बहुत अच्छी है, उन्होंने अपनी पी आर, अपनी मार्केटिंग बहुत अच्छी की हुई है, हमने नहीं की हुई।
और वो ट्रस्टेबल भी I think so.
They are trustable in the sense कि उनका जिनके साथ फ़ायदा हो रहा है उनके साथ वो फ़ायदा पूरा पूरा करते हैं।
अभी देखो ना, दुबई हो जाए, saudi हो जाए, इजिप्ट हो जाए, ईरान, इराक, जितने भी मुस्लिम कंट्रीज ज़्यादा हमें इंडियंस नजर आते हैं। इवन क्या हमें अमेरिका में भी इंडियंस नजर आते हैं, हर जगह पे ऑलमोस्ट इंडियंस नजर आते हैं। कोई वजह है तभी तो इंडियंस बड़ी बड़ी पोस्ट में नजर आते हैं।
बिल्कुल, उसकी वजह ये है कि जब इंडिया बना था नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तो नाइनटीन फिफ्टीज़ में जो इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने इंडिया में टेक्निकल एजुकेशन, इंजीनियरिंग की, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया था। और उन्होंने जो इंस्टीट्यूट्स उस टाइम बनाए थे, उन्होंने फिर उनके एम ओ you sign करवाए थे at that time nineteen fifties में, बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ, बड़ी बड़ी एजेंसीज के साथ, ताकि जब फ्यूचर में इंडिया बेसिकली डेवलप करे ना, इंडिया की जो यूथ हो, they are going to be one of the best in the future. On the other hand हमारा pakistan का उस टाइम फोकस ज़्यादा था एग्रीकल्चर पे। अब पिछले दिनों pakistan वो जैसे वो एक इंसिडेंट हुआ जब उन्होंने ईसाइयों वो गिरा दिए उन्होंने, उनके जिरगा घर गिराए।
हाँ,
अब वो यही बता रहा है ना कि उससे इमेज क्या जाती है कि pakistan माइनॉरिटीज़ के लिए सेफ नहीं है। पिछले साल हमने एक श्रीलंकन शहरी मारा था। इन चीज़ों से ये इमेज आती है। अब वो लोग अपनी माइनॉरिटीज़ की तरफ या जब दूसरी कम्युनिटीज़ की इंक्लूसिवनेस शो करते हैं एक कंट्री में, उससे दूसरे लोगों को भी ये पैगाम जाता है कि अच्छा हाँ, हमारे लिए कंट्री सेफ है। अब दुनिया में सबसे ज़्यादा माइनॉरिटीज़ जापान में रहती हैं, क्यों? क्योंकि जापान सब कम्युनिटीज़ के लिए सेफ है। ये यही बात है जो इसमें
तभी तो देखो ना, दुनिया भर की इन्वेस्टमेंट, इवन के हम कश्मीर होते रहते हैं, कश्मीर बनेगा pakistan। आज कश्मीर के अंदर दुबई की मार कंपनी इन्वेस्ट कर चुकी है, saudi और दुबई के ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कश्मीर के अंदर, इंडिया के कश्मीर के अंदर जा रही है। तो भाई श्रीनगर को तो उन्होंने स्मार्ट सिटी बना दिया और हम आज भी वही नारा पे हैं कि भाई कश्मीर बनेगा pakistan, लेकिन उन्होंने प्रैक्टिकल करके दिखाया, दुनिया उन पर यकीन करे और हमारे नारों पर आज कोई भी पूछ नहीं रहा।
बिल्कुल ऐसे ही है। और और इसकी वजह यही है कि अब एक तो उन्होंने जब दो हज़ार उन्नीस में हाफ कश्मीर को तो पहले ही इंडिया ने अपने साथ एनेक्स कर लिया इन वन वे और अनदर। दूसरी वजह यह है कि pakistan ने ही नाइनटीन सेवेंटी टू में इंडिया के साथ जब बांग्लादेश के अलग होने के बाद हमने एक एक एग्रीमेंट साइन किया था नाइनटीन सेवेंटी टू में, शिमला एग्रीमेंट।
बिल्कुल साइन किया था, बिल्कुल बिल्कुल,
उसके अकॉर्डिंग हमने डिसाइड किया था कि हम ये इशू बायलैटरली सॉल्व करेंगे मिलकर दोनों।
दोनों कोई तीसरी बड़ी ताकत
उसके बाद हमने बेसिकली you N को, जो कि एक पोटेंशियल सोल्यूशन हो सकता था, उसको हमने ही निकाला था। वो हमारी गलती थी, हमारी पॉलिटिकल फोरसाइटेडनेस नहीं थी।
आ, मेरा अपना जो पर्सनल ओपिनियन है आ, उसमें दो रीजंस मुझे समझ आती हैं। एक तो हमें इस बात पे फोकस करना चाहिए कि हम उसमें क्यों नहीं है, इस बात पर फोकस नहीं करना चाहिए कि बाकी कंट्रीज़ उसमें क्यों है। उसकी मेन रीज़न जो है वो हमारी फॉरेन पॉलिसी जो कि ना होने के बराबर है। हमारी फॉरेन पॉलिसी बिल्कुल इफ़ेक्टिव नहीं है। आ, हमारी यहाँ पे जो पॉलिटिक्स है वो फॉरेन पॉलिसी के ऊपर इन्फ्लुएंशियल सिर्फ़ और सिर्फ नेगेटिव वे में होती है। हर पार्टी को, हर लीडरशिप को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी रजीम की, अपने मफादात की, अपने केसेस की पड़ी हुई है। फॉरेन पॉलिसी या कंटिन्यूटी इन फॉरेन पॉलिसी उस पर कोई फोकस नहीं है। इसलिए हमारी ओवरऑल जो ख़ारजा पॉलिसी है वो बहुत वीक है। जब हमारी ख़ारजा पॉलिसी जो है वो ही वीक होगी तो बाकी कंट्रीज़ जो है वो हमें क्यों फ़ौकियत देंगे इस तरह के बड़े फोरम्स पे। और बाकी कंट्री जिस तरह इंडिया का हम जिक्र कर रहे हैं, उसकी इकोनॉमिक्स जो है वो one of the largest economies in the world right these days. तो उसमें ऑब्वियसली उसमें फिर हमें ये नहीं देखना चाहिए कि मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। जहाँ पे इकोनॉमी और इकोनॉमिक्स स्ट्रॉन्ग है, पैरेलल जो फॉरेन पॉलिसी स्ट्रॉन्ग है, नेचुरली उनकी तरफ दूसरी कंट्रीज़ की जो है इंक्लिनेशन ज़्यादा होती है।
सर, अगर हम बात करें अभी के दो टेन्योर में दुनिया का झुकाव इंडिया की तरफ होने लग गया है। पहले भी ऑलमोस्ट ट्रेड होती थी, हर चीज़ होती थी, मगर उस तरह से हर तरफ इंडिया इंडिया नहीं होता था जिस तरह से ये दो टेन्योर जबकि पी एम मोदी आए हैं तब से होने लग गया है।
इकोनॉमिक ग्रोथ जो है, वेस्टर्नाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन, ये एक पैरेलल प्रोसेस है जो आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के अंदर इवन इवन अफ़गानिस्तान अफ़गानिस्तान में आज से दस साल पहले चले जाएँ तो वहाँ पे कोई सोच भी नहीं सकता था कि दाढ़ी के बगैर और पर्दे के बगैर कोई एग्जिस्टेंस हो सकती है। लेकिन अब वहाँ के भी जो बड़े सिटीज़ हैं, वहाँ के भी, भी जितनी भी इस तरह की मेट्रोपॉलिटन एक्टिविटीज़ हैं जो कि लाहौर में, कराची में हो रही हैं, वो वहाँ पे भी होती हैं। अगर तो रिलीजियस बेसिस पे अपनी जो है ट्रेडिशनल कन्वेंशनल बेसिस पे हमने कंपैरिजन करना है तो फिर तो हम सबसे अच्छे हैं, हम मुस्लिम हैं, मुसलमान हैं इस हाँ, लेकिन
सर फिर तो उधर हमसे ज्यादा मुसलमान है, फिर हमसे ज्यादा वो अच्छे हो गए कि उधर पैंतीस करोड़ मुसलमान है।
लेकिन लेकिन ये है कि जो जो ये कंपैरिजन्स है ना, इकोनॉमिक कंपैरिजन्स, ग्लोबल कंपैरिजन्स, मतलब हम स्पेस स्पेस दौड़ में हम कहीं पे आते ही नहीं है, हमारी एग्जिस्टेंस ही कोई नहीं है। स्पार्को नाम से जो है हमारा एक इदारा है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि मेरे ये बच्चे हैं, इनको इन्होंने कभी नाम भी सुना होगा, लेकिन लेकिन इनको ये थ्री क्लास में, फोर्थ क्लास में पढ़ते हैं, इनको नासा का पता होगा।
मैंने देखा भी नहीं है कभी।
ठीक है,
पता है नासा क्या है?
मुझे नासा का पता है।
अच्छा, नासा के बारे में क्या जानती हो?
आ, ये एक स्पेसक्राफ्ट कंपनी है, ये रॉकेट स्पेस में भेजती है, प्लैनेट्स डिस्कवर करती है।
अच्छा, pakistan की पता है कौन सी है स्पेस, हमारी ऑर्गेनाइजेशन सेक्टर कौन सा है?
नहीं, मुझे नहीं
अच्छा, नासा के बारे में आपको कैसे पता चला?
पता। बस कार्टून में और इस तरह के चीज़ों में देखता हूँ तो फिर पता चल।
अच्छा, मैं आपसे एक क्वेश्चन करती हूँ, इंडिया के बारे में पता है?
हाँ हाँ पता है,
कैसा मुल्क है?
हमारा दुश्मन है।
<laughs> नहीं, देखिए हमने पढ़ाया क्या है। अच्छा, इंडिया दुश्मन है, ये किसने बताया?
आ, सब भी कहते हैं,
सब कहते हैं, मतलब कौन कहते हैं? फैमिली में कहते हैं, टीचर कहते हैं, कौन कहते
फैमिली में भी सब।
हैं?
आप बताओ, आपको वॉर्स का पता है?
हाँ हाँ बताओ बताओ।
मुझे वॉर्स का भी पता है और फैमिली में मुझे बताती है।
अच्छा, क्या बताया, कुछ बताओ, क्या वॉर्स का आपको क्या पता है?
आ, मुझे मुझे डिफेंस डे की भी वॉर का पता है।
आपके दादा बू आपको बताते थे ना?
हाँ, मुझे पता है कि क्यों हुई।
क्यों हुई?
आ, मेरे ख्याल में कश्मीर कश्मीर पर बेस होती है कि जैसे हमें दोनों लड़ाई करते हैं कि कश्मीर हमारा है,
तो कश्मीर किसका है, हमारा है या हिंदुस्तान का
अब हमारा ही होना चाहिए।
है? कि हमने मेंटालिटी बच्चों की उस तरह बनाई है, अगर इतने से बच्चे को हम बताएंगे कि हिंदुस्तान हमारा दुश्मन है, इंडिया हमारा दुश्मन है,
एक एक जो फैक्ट है, आप भी जानती हैं, वो है दुश्मन। हम दुश्मन कंट्रीज़ हैं, चार वॉर्स हो चुकी हैं, और एक जो फैक्ट है उसको सिर्फ कह देने से अगर पॉलिसीज़ जो है वो चेंज हो सकती हैं तो फिर तो ये मेरा लिए कोई अच्छी मेच्योर बात नहीं है। एक चीज़ जो है सिर्फ उसको एक्सप्रेस कर देना या बच्चे का कह देना या मेरा कह देना, मुझे तो ये पता है।
आपको नहीं लगता? हमारे अब क्रिकेटर्स गए थे, मिसाल के तौर पर हमारे क्रिकेटर्स गए थे तो कितना अच्छा उन्होंने welcome किया, उन्होंने बड़ा प्यार दिया। सर ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनसे हम अपने दिलों की नफरत को ख़त्म कर सकते हैं। और मुझे जहाँ तक मुझे लगता है मुझे लगता है आपकी राय चेंज हो सकती है, बट मुझे लगता है कि हमें यूथ को, हमें स्टूडेंट्स को, हमें बच्चों को इस तरह से ग्रूम करना चाहिए कि उसके दिल में किसी कंट्री को लेकर नफरत ना हो। अब देखें ना, चाइना में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, अगर आप माने नहीं तो मैं आपको सबूत दिखाने को तैयार हूँ। वहाँ पे चाइना के अंदर मस्जिदें तक तोड़ी जा रही हैं, उनकी जगह टॉयलेट बनाए जा रहे हैं। अब ये बच्चों को हम नहीं बताएंगे क्योंकि चाइना के साथ हमारी दोस्ती है, वो हमें भाई सब कुछ दे रहे हैं।
उसको इतना पोर्ट्रे नहीं किया जाता ना, उस फैक्ट को इतना पोर्ट्रे नहीं किया जाता।
सर यही चीज़ें है ना।
अब अब जिस तरह ये इसराइल गज़ा वॉर चल रही है, अब अब वो बच्चे देखते हैं तो उनको पता लगता है, फिर वो क्वेश्चंस करते हैं, फिर उनको बताते हैं, तो उनको चीज़ें, एक चीज़ जो pakistan इंडिया की जो एक कोल्ड वॉर है वो।
बिल्कुल।